शनी देव को न्याय का देवता माना जाता है और कहा जाता है कि जिस किसी के उपर शनी देव की किरपा हो जाती है उसके सारे बिगड़े हुए काम अपने आपसही होने लगते हैं और उसकी कुंडली में कभी शनी दोस्त देखने को नहीं मिलता है शनी देव चाहें तो किसी को भी राजा से रंक बना दें और अगर किसी को उनको गुसा दिलाया तो पल भर में ही उसे रंक से राजा भी बना सकते हैं शनी देव को सरसो का तेल बहुत ही पसंद है जब भी आप उनकी पूजा करें तो सरसो का तेल का प्रयोग जरूर करें आज हम आपको बताएंगे उन छो राशियों के बारे में जिन पर शनी देव की कृपादरिष्टी दो जून से पूरे 25 साल तक होने वाली है तो चली आपको बताते हैं उन राशियों के बारे में पहला मेश राशी मेश राशी के लोगों पर शनी देव पूरे 25 साल तक अपनी कृपादरिष्टी बनाये रखने वाले हैं इन्हें हर तरह की सुभिधा होगी और साथ ही बिजनेस भी बड़ा फायदा मिलने के योग बनने वाले हैं दूसरा करकराशी दूसरी राशी है करकराशी इस पर भी शनी देव की कृपा रहेगी घर परिवार में शुक्षान्ती का माहौल देखने को मिलेगा अगर कहीं आपका पैसा फसा हुआ है तो उसके वापिस मिलने के चांस हैं इसके साथ ही प्यार के मामलों में भी आपको शनी देव का पूरा साथ मिलने वाला है आपको आपका बिछडा हुआ प्यार भी मिल सकता है तीसरा मितुन दाशी इस राशी पर शनी देव की कृपा तो देखने को मिलेगी, साथ ही धन की देवी, लक्षमी भी अपनी कृपा बरसाने वाली हैं, मितुन राशी की हर प्रकार के इक्षाएं पूरी होगी और धन में भी ब्रिद्धी होगी धनू राशी धनू राशी वाले जातकों पर शनी देव महरबान होने वाले हैं, जिसका प्रभाव 25 सालों तक रहेगा, इस समय के दवरान इस राशी वाले लोगों को बहुत सारी खुशियां मिलेंगी, उनके बेवसाय में अत्यधिक मुनाफ़ा होगा, जो उनकी किसमत बद सकता है, पाचवा, कुम्ब राशी, कुम्ब राशी के जातकों पर अगर किसी तरह का करजा या किसी से कोई उधार लिया है, तो वो भी समाप्त होने के योगबंद हैं, सिहत में भी सुधार देखने को मिलेगा, शनी देव की कृपा से इस राशी के जातक माला माल हो जाए 6. कन्या राशी के जातक 25 साल के लिए धनवान होने वाले हैं, जबकि आपका खर्चा भी बढ़ सकता है, इसलिए साउधानी से आप खर्चा करें, आपके साथ जो लोग काम करते हैं, वो आपकी पूरी तरह से सहायता करेंगे और आप खुश भी रहेंगे 9. स्पिरिच्वल के रिपोट